Hello friends, welcome back to our YouTube channel GKwithme. तो आज के इस क्लास में हम पढ़ेंगे cdp का हमारा टॉपिक इंटेलिजेंस। आपको पता है इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको इंटेलिजेंस का कंप्लीट इंट्रो दे दिया था कि इंटेलिजेंस शब्द क्या होता है, इसकी उत्पत्ति कहाँ से हुई, ये वर्ड कहाँ से आया, किसने इसकी, इसका सबसे पहली बार प्रयोग किया, ये सारी बातें हम जान चुके थे। तो एक बार मैं आपको बता देती हूँ कि पहले वाली क्लास में हम क्या-क्या पढ़ चुके हैं। तो आप ये देख सकते हो, हम मैंने आपको बताया था जो इंटेलिजेंस होती है वो होता है हमारे मानसिक जोड़ तोड़ से रिलेटेड होता है कि हमारे माइंड में जो भी मतलब, अ, जो भी तो, जोड़ तोड़ हो रही है, एक ऐसी मानसिक शक्ति है जो हमें दूसरों को समझने में हेल्प करती है या हमें कुछ समझाने में हेल्प करती है। अब जैसे ये गाल्टन था, गाल्टन ने सबसे पहली बार बुद्धि शब्द का प्रयोग किया था, लेकिन इसके बीच में डेथ हो जाती है, तो उसके बाद में उसका जो काम है आगे कौन करते हैं, अल्फ्रेड बीने करते हैं। तो 1905 में इन्होंने बुद्धि पर सबसे पहले काम किया था। उसके बाद में मैंने आपको ये इस तरीके से ये, ये जो ब्रेन है इससे बताया था कि जो हमारा लेफ्ट ब्रेन होता है वो हमारी इंटेलिजेंस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। फिर मानसिक परीक्षण जो शब्द है उसका सबसे पहली प्रयोग, पहली बार प्रयोग कैटल ने किया था। कैटल ने पर्सनालिटी फ्रेमवर्क दिए थे, तो 16 पीएफ प्रश्नावली इन्होंने बनाई थी। इसके बाद बुद्धि लब्धि का संप्रत्यय का जो जनक है वो स्टर्न को कहा जाता है। और बुद्धि की मापनी जो है इसकी उन, ये जो है पेरिस फ्रांस में हुई 1905 में। इसका दो तरीके से वर्गीकरण किया गया था, एक व्यक्तिगत और एक सामूहिक। तो ये सारा हम पढ़ चुके थे। फिर मैंने आपको बताया था कि इसके कुछ फैक्टर्स होते हैं, जैसे ये वातावरण और वंशानुक्रम का एक, अ, मल्टीप्लाई होता है, एडिशन नहीं होता है। तो वंशानुक्रम को पहले हम प्राइमरी मानते थे, लेकिन आज हमने इसे सेकेंडरी में रखा है। आज मान लीजिए जो प्राइमरी फैक्टर है वो एनवायर-, एनवायरमेंट होता है। तो ये सारा हम पढ़ चुके थे। इसके बाद फ्लूइड बुद्धि बताई थी और क्रिस्टलाइज बुद्धि बताई थी। फ्लूइड बुद्धि वो होती है जो हमें वंशानुगत मिलती है, और क्रिस्टलाइज बुद्धि वो होती है जो हम कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह से सीखते हैं, वातावरण से सीखते हैं, अनुभव से, एक्सपर्ट से, मतलब एक्सपीरियंस से सीखते हैं, वो हमारी क्रिस्टलाइज बुद्धि होती है। और ये एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन है, इसमें से क्वेश्चन आए हुए हैं, तो आप इसको ध्यान में रख लीजिएगा। इसके बाद ये मल्टीप्लाई वाला मैंने आपको बता दिया था। आज हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर बर्नर का वर्गीकरण, ठीक है। तो यहाँ पर ये इन्होंने दो तरीके की अप्रोचेस दी थी, एक बायोलॉजिकल अप्रोच थी और एक साइकोलॉजिकल अप्रोच थी। जो बायोलॉजिकल अप्रोच होगी वो किस पर बेस्ड थी, हमारे वंशानुक्रम पर बेस्ड थी, हमारी जेनेटिक पर बेस्ड थी। लेकिन जो साइकोलॉजिकल अप्रोच होती है वो कैसी होती है, वो होती है एडजस्टमेंट, हम कितना अच्छे से कहीं पर एडजस्ट कर पाते हैं, हमारी एडजस्टमेंट पावर एनवायरनमेंट में कैसी है, वो कैसी अप्रोच है, हमारी साइकोलॉजिकल अप्रोच है। यानी कि जो एनवायरनमेंट वाला है वो किस में आता है, हमारी साइकोलॉजिकल अप्रोच में आता है। और जो हमारा जेनेटिक है या बायोलॉजिकल है, वो जो जेनेटिक्स वाला है जिसे हमने हम सेकेंडरी में रख दिया है, वो किस में आएगा, बायोलॉजिकल अप्रोच में आता है। हैब और कैटल ने क्या दिया था, ये फ्लूइड एंड क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस जो है वो किसके द्वारा दी गई थी, हैब और कैटल के द्वारा दी गई थी। अब ये जो वंशानुक्रम वाली और एनवायरमेंट वाली है वो वर्नर ने दी है, हैब और कैटल ने फ्लूइड एंड क्रिस्टलाइज इंटेलिजेंस का कंसेप्ट दिया है। तो ये भी आपसे पूछे जा सकते हैं, ऐसे ऐसे क्वेश्चन जो है स्टेट में आपको सात से आठ क्वेश्चन मैं बता रही हूँ आपको ऐसे स्टेटमेंट वाले मिलेंगे जिसमें ये पूछा जाएगा कि ये ये स्टेटमेंट किसकी है, ये स्टेटमेंट किसकी है, सबसे पहली बार बुद्धि के बारे में ऐसा किसने कहा था या ये बात किसने कही थी। ऐसे आपको सेवन टू एट क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं। तो आप इन स्टेटमेंट्स को भी बहुत अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये Ctet की तरह नहीं आपसे स्टेटमेंट नहीं पूछेगा, ये htet में स्टेटमेंट पूछी जाती है, तो आपको ये अच्छे से याद रख लेना है। इसके बाद है ऑपरेशनल अप्रोच। इसके बाद में एक ऑपरेशनल अप्रोच आई, मतलब पहले तो ये अप्रोचेस थी, एक वर्नर की अप्रोच थी, फिर इसके बाद हैब और कैटल की अप्रोच थी, अब आएगी ऑपरेशनल अप्रोच जिसे हम संक्रियात्मक उपागम के नाम से भी जानते हैं। ये कहीं ना कहीं एक साइंटिफिक अप्रोच थी, एक ऐसा मेथड था जिसके आधार पर हम बुद्धि का पता लगा सकते थे। इसके आधार पर ही एक आईक्यू का कंसेप्ट आया। तो एक बार मैं आपको बता देती हूँ, साइंटिफिक अप्रोच जो है इसमें बुद्धि का निर्धारण मापन योग्य कारकों के द्वारा आईक्यू के आधार पर किया जाता है। तो इसमें जो आपकी बुद्धि है उसका जो निर्धारण है, जो आपकी आपकी इंटेलिजेंस कितनी है, इसका जो मेजर है वो किसके द्वारा किया जाता है, आईक्यू के द्वारा। आज भी क्या चेक किए जाते हैं, आईक्यू लेवल चेक किया जाता है। ये देखा जाता है कि बच्चा कितना इंटेलिजेंट है, तो वो किसके आधार पर होता है, आईक्यू के आधार पर होता है। इसमें ऐसा कहा गया है जो आईक्यू है वो चेंज नहीं होगा, क्योंकि आप देखिए यहाँ पर जो आपका जेनेटिक्स है या फिर आपका जो एनवायरनमेंट है वो चेंज हो सकता है, वंशानुक्रम है वो भी कहीं ना कहीं थोड़ा कम इफेक्ट कर सकता है, या आप एनवायरनमेंट जो है वो चेंज हो जाएगा तो इससे आपकी जो इंटेलिजेंस है वो चेंज हो जाएगी। मतलब ये थोड़ा साइंटिफिक तरीका नहीं था, इसीलिए क्या लेकर आए, ऑपरेशनल अप्रोच लेकर आए, जिसमें ऐसा कहा गया कि जो ये आईक्यू फैक्टर है ये कैसा एक कॉन्स्टेंट होता है, एक बार जो आपका आईक्यू चेक होगा वो बदलेगा नहीं, वो क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा। उस बुद्धि को हम क्या नहीं कर सकते, किसी बाहरी फैक्टर के द्वारा चेंज नहीं कर सकते। बुद्धि को हम देख नहीं सकते बल्कि उसके प्रभाव को देख सकते हैं। अब आप इंटेलिजेंस को नहीं देख सकते, लेकिन अगर आपसे कोई कुछ पूछता है आप उसे तुरंत बता देते हैं, किसी न किसी चीज को बहुत अच्छे से समझ लेते हैं, किसी को बहुत अच्छे से समझा देते हैं, तो यहाँ से आपका क्या पता लगता है, आपके इंटेलिजेंस का लेवल अपने आप पता लग जाता है। आपके बोलने का तरीका, आपके चलने का तरीका, आपके उठने बैठने का तरीका, ये सब क्या बताते हैं, आपके इंटेलिजेंस को दिखा देते हैं। अतः बुद्धि एक हाइपोथेटिकल शक्ति है। हाइपोथेटिकल वो होती है जिसे हम क्लियरली नहीं देख सकते हैं, लेकिन जो हमारे कहीं ना कहीं बिहेवियर में अपने आप दिखाई दे जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, हाइपोथेटिकल बोल देते हैं। तो यही पॉइंट यहाँ पर लिखा गया है कि जो इंटेलिजेंस है वो क्या होती है, हाइपोथेटिकल होती है, हाइपोथेटिकल परिकल्पना है जिसको हमारे बिहेवियर में देखा जा सकता है, बट अदरवाइज हम उसे फिजिकली नहीं देख सकते, फील कर सकते हैं। हमारे बिहेवियर में क्या किया जा सकता है, उसे फील किया जा सकता है। तो ये ऑपरेशनल अप्रोच यही कहते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। ऑपरेशनल अप्रोच जो है इसी के आधार पर क्या आईक्यू डिसाइड, आईक्यू के आधार पर इसका मापन किया जाता है। इसमें बताया जाता है कि आपका जो इंटेलिजेंस फैक्टर है वो कैसा है।
इसके बाद है प्रिंसिपल ऑफ इंटेलिजेंस। अब इंटेलिजेंस के प्रिंसिपल क्या है? यहाँ पर बीने ने थ्योरी दी थी, जो अल्फ्रेड बिने थे उन्होंने सबसे पहली बार इंटेलिजेंस पर एक थ्योरी दी जिसका नाम था यूनिफैक्टर थ्योरी। इनका मानना था कि जो इंटेलिजेंस होती है उसमें सिर्फ एक फैक्टर काम करता है, यूनि मतलब सिंगल हो गया। तो इन्होंने कहा कि जो इंटेलिजेंस उसमें एक फैक्टर काम करता है जिसे हम यूनिफैक्टर कह देते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या पड़ गया, यूनिफैक्टर थ्योरी पड़ गया। अब कुछ ऐसे साइकोलॉजिस्ट थे जो इनके समर्थन में आए, जिसमें से एक टर्मन थे, स्टर्न थे, उन्होंने क्या किया, इनका समर्थन किया अल्फ्रेड बिने का। इसके बाद जैसे जर्मन वैज्ञानिक थे एबिनहोस एंड एबिघोस, इन्होंने थ्योरी ऑफ फॉरगेटिंग दी थी। इनका मानना था कि जो इंसान है वो सीखता और फिर क्या करता है, भूल जाता है। बिने के अनुसार बुद्धि क्या है, एकल शक्ति है। मतलब अभी मैंने बताया कि जो बिने है उन्होंने क्या कहा कि जो यूनिफैक्टर थ्योरी है, यानी कि जो सिंगल वाली थ्योरी है, उसमें जो बुद्धि है वो एकल शक्ति है, एक ही पावर है। इनका कहना था कि इंसान जो है एक ही समय पर केवल एक ही काम कर सकता है, यानी कि जो एक समय में एक ही काम करने के लिए हमें अग्रसर करती है वही क्या होती है, हमारी यूनिफैक्टर होती है। अतः एक व्यक्ति की एक क्षेत्र में निपुणता और अन्य क्षेत्रों में भी निपुणता सिद्ध करती है। इसका मतलब, इसके कहने का यहाँ पर मतलब ये था कि मान लो अगर आप एक काम में अच्छे हैं तो आप सभी कामों में अच्छे होंगे। तो ऐसा आपके साथ में होता है? मान लो अगर आप कोई एक काम अच्छा कर रहे हैं तो क्या आप सभी काम अच्छे करेंगे? ऐसा तो हमने नहीं सुना। तो इनकी जो थ्योरी दी गई थी तो इनके द्वारा यही कहा गया था कि अगर मान लो कोई इंसान एक काम करने में अच्छा है तो वो सभी काम करने में क्या होगा, अच्छा होगा। ठीक है, तो यहाँ पर ये देखो थोड़ा सा इलॉजिकल सा नहीं लग रहा कि मतलब कोई भी इंसान जो एक काम अच्छा कर पाए क्या वो दूसरा काम भी अच्छा कर पाएगा? इसका मतलब तो फिर सभी सभी काम करने लग जाएंगे। जैसे एक टीचर है, क्या टीच, जैसे टीचर्स होते हैं, टीचर टीच करने में अच्छा होगा तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि वो बाकी कामों में भी अच्छा होगा। इसका मतलब ये थोड़ी है कि अगर एक टीचर एक काम करने में अच्छा है तो क्या वो डॉक्टरी भी करने लगेगा, वो अच्छा कुक भी हो, वो अच्छा यहाँ पर श्रोता भी हो, अच्छा राइटर भी हो, ऐसा जरूरी तो नहीं है कि वो हर काम में अच्छा हो। तो जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल दिया, जैसे टीचर ही सारे काम करने लगे, तो ये यहाँ पर क्या है, ये एक मतलब इनकी थ्योरी दी गई थी, इसमें क्या माना गया, मतलब इनकी थ्योरी थी जिससे क्या माना गया कि अगर एक इंसान एक काम करने में अच्छा है तो वो सभी काम करने में क्या होगा, अच्छा होगा। तो ये थ्योरी किसके द्वारा दी गई, अल्फ्रेड बिने के द्वारा दी गई। ठीक है, अल्फ्रेड बिने ने, अल्फ्रेड बिने की थ्योरी का नाम क्या है, यूनिफैक्टर थ्योरी है। तो आपको इतना याद रखना है, आपसे पूछा जा सकता है यूनिफैक्टर थ्योरी किसके द्वारा दी गई है, तो ये अल्फ्रेड बिने के द्वारा दी गई थी। और इन्होंने क्या कहा था कि कोई इंसान एक काम में अच्छा है तो वो सभी कामों में अच्छा माना जाएगा। इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि को एक शक्ति या एक कारक के रूप में माना जाता है। अब इन्होंने बुद्धि को क्या माना, सिर्फ एक सिंगल फैक्टर माना है। तो सिंगल फैक्टर या यूनिफैक्टर थ्योरी किसके द्वारा दी गई है, अल्फ्रेड बिने के द्वारा। इसके बाद में आ जाते हैं स्पीयरमैन। अब स्पीयरमैन क्या लेकर आएंगे, इनकी बात से सहमत नहीं होंगे, एक और थ्योरी ले आएंगे, तो टू फैक्टर थ्योरी हो जाएगी इनकी। तो इसके बाद में आते हैं स्पीयरमैन। स्पीयरमैन जो है ये भी एक साइकोलॉजिस्ट थे, ये ब्रिटेन के रहने वाले थे। तो ब्रिटेन के स्पीयरमैन ने बुद्धि के दो फैक्टर बताए, उन्होंने सिर्फ एक फैक्टर बताया, अब ये दो फैक्टर लेकर आएंगे, ये कहेंगे कि हर इंसान में एक जनरल फैक्टर होता है और एक स्पेसिफिक फैक्टर होता है। अब यहाँ पर जनरल फैक्टर क्या है, स्पेसिफिक फैक्टर क्या है, इनका मानना था कि जो सामान्य कारक होते हैं वो व्यक्ति के समस्त मानसिक क्रियाओं में निहित होते हैं, किंतु व्यक्तिगत विभिन्नताओं के कारण इसकी मात्रा में भेद पाया जाता है। इनका ये मानना था कि मान लो हर, हर इंसान में क्या पाया जाता है, ये जो जनरल फैक्टर है प्रत्येक व्यक्ति में पाया जाता है, लेकिन हर किसी में अलग-अलग इंडिविजुअलिटी होती है, हर किसी में अलग-अलग विभिन्नताएं होती हैं, इसलिए उनकी जो क्वांटिटी है वो किसी में ज्यादा पा-, देखने को मिलेगी, किसी में कम देखने को मिलेगी। लेकिन जो ये सामान्य कारक है ये सभी में इक्वली इंपॉर्टेंट होता है और सभी में पाया जाता है, किंतु इसकी जो मात्रा है वो क्या होगी, सब में अलग-अलग होगी। इसमें जी फैक्टर जो है वो क्या होता है, अलग होता है। अब ये जो जी फैक्टर है क्या होगा, सब में अलग होगा। जी फैक्टर ज्यादा, अगर इनका मानना था कि मान लो किसी इंसान में जी फैक्टर ज्यादा है तो वो बहुत अच्छा काम करेगा, और उसी जो ये जो जी फैक्टर है यही क्या बताएगा, उसकी सफलता बताएगा, लाइक कॉमन सेंस कैसी है आपकी, ठीक है। तो ये क्या बताता है, जी फैक्टर है। जैसे मान लो अब यहाँ पर मैं एग्जाम्पल देती हूँ एक, अब ये जो रानू मंडल थी, ठीक है, तो रानू मंडल का एग्जाम्पल ले लेते हैं हम। ये क्या करती थी, इस ये ना मतलब गाना गाने में अच्छी थी, ये इसको पकड़ कर ले गई वहां से कि आप बहुत अच्छा गाना गाते हो, आप चलो, बट ये ज्यादा दिन तक क्यों नहीं टिक पाई, आपने सोचा इस बात को, क्योंकि इसके अंदर एस फैक्टर तो अच्छा था, गाना तो ये अच्छा गाती थी, लेकिन ये वहां टिक क्यों नहीं पाई। आज वो ये आज मतलब आज आप यूट्यूब पर देखो तो देखोगे तो ये गरीबी में अपना जीवन बिता रही है। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इसमें ये जो कॉमन सेंस वाला फैक्टर था ना, ये नहीं था। मतलब अगर हम मान लो कोई काम कर रहे हैं, कोई अच्छा काम कर रहे हैं, हम किसी चीज में बहुत अच्छे हैं, लेकिन हमारे अंदर कॉमन सेंस नहीं है, हम किसी की रिस्पेक्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है, हम अपने आप को बहुत बड़ा मानने लगते हैं, तो क्या होगा, उसी तरीके से हम धड़ाम से नीचे आकर गिरेंगे। तो हमारा उतना ग्राउंडेड होना भी जरूरी है, हमारे अंदर उतनी कॉमन सेंस होनी भी जरूरी है कि हमें कहाँ पर क्या यूज करना है, क्या बोलना है। तो ये सारा किस में आता है, हमारे जी फैक्टर में आता है, जो हमें कहीं ना कहीं दूसरों से आगे लेकर जाता है। अब मान लो कोई शॉप वाला है, जिसकी शॉप पर हम जाते हैं, ऐसे दो शॉप वाले हैं, एक में एक जो है वो बहुत रूड तरीके का है, ठीक है, और एक बहुत सॉफ्ट, मतलब बहुत अच्छे से बोलता है और अच्छे से कस्टमर से बात करता है। तो आप ऐसी स्थिति में आप इसी की शॉप पर जाना पसंद करोगे, तो अपने आप इसमें क्या हो गया, जी फैक्टर अच्छा हो गया, इसके अंदर कॉमन सेंस अच्छी है, तो यहाँ पर ये जो है ये मार खा जाएगा, तो ये क्या रह जाएगा, थोड़ा इससे पीछे रह जाएगा। तो यही बताया गया है जिसमें ये जो जी फैक्टर है, कॉमन सेंस वाला जो फैक्टर है, ये ज्यादा होगा, वो उतना ही अच्छा जाएगा, उतना ही अच्छा काम करेगा। जितनी ज्यादा जी फैक्टर होगी उसकी सफलता जो है वो उतनी ही ज्यादा बढ़ती जाएगी। इसके बाद जैसे स्पेसिफिक बुद्धि है, व्यक्ति की विशेष क्रियाओं में कारक पाया जाता है, वो एक स्पेसिफिक बुद्धि होती है। ये स्पेसिफिक आप लगा सकते हैं कि आप किस काम में कर रहे हैं, किस काम में अच्छे हैं। जैसे आप में आप, आप टीचर है तो ये आपकी स्पेसिफिक बुद्धि है, लेकिन आपको आगे कौन सी लेकर जाएगी, आपकी जी वाली बुद्धि लेकर जाएगी। क्योंकि अगर आप मान लो ग्राउंडेड है, बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं, मतलब आपके अंदर कोई इस तरीके की भावना नहीं है, आप, आप ग्राउंड से जुड़े हुए हैं, डाउन टू अर्थ हैं, तो ये चीजें आपको आगे ले, आगे लेकर जाएंगी। तो स्पेसिफिक बुद्धि जो है व्यक्ति की विशेष क्रियाओं में एक कारक पाया जाता है। विभिन्न क्रियाओं में अलग अलग हर किसी में क्या होती है, आपने देखा होगा हर किसी में अलग अलग स्पेसिफिक बुद्धि होती है। हर कोई तो एक जैसा काम नहीं करता है, सभी में क्या होती है, विशिष्ट बुद्धि पाई जाती है, स्पेसिफिक बुद्धि पाई जाती है। किसी व्यक्ति में कोई एक या अनेक विशिष्ट कारक पाए जा सकते हैं। इनका ये मानना था कि कोई व्यक्ति है वो किसमें हो सकता है, उसमें अलग-अलग तरीके की स्पेसिफिक बुद्धि पाई जा सकती है या एक या एक से ज्यादा स्पेसिफिक बुद्धि हो सकती है किसी इंसान में। यहाँ पर इन्होंने जो अल्फ्रेड बिने है उनकी तरह ऐसा नहीं कहा कि एक, अगर कोई एक काम में अच्छा वो सभी काम में अच्छा होगा। इनका ये मानना था कि किसी भी इंसान में एक या एक से ज्यादा क्या पाई जा सकते हैं, स्पेसिफिक फैक्टर्स पाए जा सकते हैं। अब यहाँ पर स्पेसिफिक फैक्टर की तरह विशिष्ट कारक क्या होते हैं, जन्मजात नहीं होते हैं, प्राय इन्हें क्या किया जाता है, जैसे अर्जित किया जाता है। मतलब ये कह रहे हैं कि जो जी फैक्टर है वो हमारे अंदर क्या होंगे, जन्मजात भी हो, हो सकते हैं, लेकिन जो ये स्पेसिफिक फैक्टर है उन्हें क्या करना पड़ता है, हमें अर्जित करना पड़ता है। जैसे डांस है हमें सीखना पड़ता है, कुकिंग है हमें सीखनी पड़ती है, आर्ट है हमें सीखना पड़ता है, गाना गाना हमें सीखना पड़ता है। तो ये सभी क्या होते हैं, हमारे स्पेसिफिक फैक्टर होते हैं। तो आई होप आपको ये जी फैक्टर और एस फैक्टर जो है वो समझ में आए होंगे। अब यहाँ पर है जनरल फैक्टर। जनरल फैक्टर जैसे ये दर्शन, सामाजिक अध्ययन है, G plus S is equal to learning, ठीक है। तो यहाँ पर जनरल फैक्टर और स्पेसिफिक फैक्टर मिलकर क्या करते हैं, हमारी लर्निंग में काम करते हैं। यहाँ पर जनरल फैक्टर क्या है, मान लो कोई जैसे आप किसमें अच्छे हैं, समाज एस एस में अच्छे हैं, तो ये आपका क्या है, जनरल फैक्टर है। अब यहाँ पर आप जनरल और स्पेसिफिक दोनों में अच्छे हैं तो आप लर्निंग कर रहे हैं। अब यहाँ पर जो ट्रांसफर ऑफ लर्निंग होगा आपका वो किससे होता है, जी फैक्टर से होता है। अब आप कुछ सिखा रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं, वो ट्रांसफर किससे हो रहा है, आपके जी फैक्टर से हो रहा है। जनरल फैक्टर से क्या होता है आपका, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग होता है। तो इतने पॉइंट आपको याद रखने हैं, ये जी फैक्टर वाले, एस फैक्टर वाले, ये बहुत कंफ्यूजिंग होते हैं, हम इसमें एग्जाम में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो एक बार दोबारा से मैं आपको बता देती हूँ, हर इंसान में क्या होगा, स्पीयरमैन के अनुसार हर इंसान में दो फैक्टर होते हैं, जिसे हम जनरल फैक्टर के नाम से जानते हैं और स्पेसिफिक फैक्टर के नाम से जानते हैं। जनरल फैक्टर वो होता है जो हमारी मानसिक क्रियाओं में निहित होता है, टाइप ऑफ हम हमारी कॉमन सेंस से हम इसे रिलेट कर सकते हैं, ठीक है। इसको हमें क्या, ये हमारे अंदर जन्मजात होंगे जी फैक्टर, और जो स्पेसिफिक फैक्टर होते हैं वो हमें कहीं ना कहीं से सीखने पड़ते हैं, ठीक है। तो जी फैक्टर जिसमें जितना ज्यादा अच्छा होगा वो उतना ही सफल होगा। इसके बाद में स्पेसिफिक बुद्धि थी जो व्यक्ति की विशेष क्रियाओं में पाई जाएगी, जैसे अलग-अलग विशिष्ट, हर किसी में क्या होती है, अलग-अलग स्पेसिफिक बुद्धि पाई जाती है या एक से ज्यादा भी हो सकती है। इसके साथ साथ जो सामान्य कारक है उनकी तरह विशिष्ट कारक भी कैसे होंगे, जन्मजात नहीं होते, ये क्या होते हैं, अर्जित किए जाते हैं। जैसे डांस है, कुकिंग है, आर्ट है, ये सब क्या करेंगे हम, अर्जित करेंगे। जनरल फैक्टर में जैसे कोई साइंस में अच्छा, कोई दर्शन में अच्छा है, फिलोसफी में अच्छा है, कोई एसएस में अच्छा है, ये सब।
अब ट्रांसफर ऑफ लर्निंग के लिए आपका जो जनरल बुद्धि है वो, वो जिम्मेदार है, ठीक है। तो जी फैक्टर से रिलेटेड आपके ट्रांसफर ऑफ लर्निंग। इसके बाद आए यहाँ पर स्पीयरमैन। स्पीयरमैन ने बुद्धि के तीन कारक दिए। 1911 में इन्होंने ये थ्योरी दी थी। अभी तक हम टू फैक्टर थ्योरी पढ़ते आ रहे हैं, अब हम पढ़ेंगे स्पीयरमैन की यहाँ पर तीन कारक बुद्धि, ठीक है। इन्होंने कहा था कि जो आईक्यू है वो क्या है, approach is good for check intelligence. मतलब स्पीयरमैन के बुद्धि के तीन कारक प्रतिपादन हुआ। वन सेकेंड, ठीक है। तो इसके बाद स्पीयरमैन ने बुद्धि के तीन कारकों का भी क्या किया था, आगे प्रतिपादन किया था। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बस हमें इनके टू पॉइंट्स जानने ही जरूरी है। इसके बाद आते हैं थॉर्नडाइक। थॉर्नडाइक जो है इन्होंने मल्टी फैक्टर थ्योरी दी थी, ये आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो थॉर्नडाइक जो है इन्होंने मल्टी फैक्टर थ्योरी दी है। इन्होंने कहा था कि जो एक मतलब इन्होंने एक एग्जाम्पल से बता देती हूँ। इनका मानना था कि जो मल्टी फैक्टर थ्योरी है, जैसे आप घर बनाते हैं, घर में क्या होती है, दीवारें होती है। अब दीवार जो है, अब मान लो ये दीवार बनी है तो किससे बनेगी, अलग-अलग ईंटों से मिलकर बनती है। हमारा घर जो है एक एक ईंट से मिलकर बना है। इनका मानना था कि जो हमारा माइंड है वो भी कैसे मिलकर बना है, हमारे माइंड में भी एक छोटी छोटी ईंटें लगी हुई हैं, हमारा माइंड भी किससे मिलकर बना है, इससे छोटे छोटे सब्सटेंसेस से मिलकर बना है। तो इनका मानना था कि हमारे माइंड में भी अलग अलग फैक्टर की क्या है, बुद्धि पाई जाती है। किसी भी चीज का ट्रांसफर जो हमने सीखा कितना हुआ है वो इनकी थ्योरी में बताया गया। जैसे मान लो आपने अब यहाँ पर बड़ी एबीसीडी सीखी है, पहले बड़ी एबीसीडी सीखेंगे, उसके बाद आप छोटी एबीसीडी पर जाएंगे। अब यहाँ पर ये जो ए है ये सेम रहा, लेकिन ये जो बी और सी थे ये क्या हो गए, चेंज हो गए। पहले आपने बड़ी एबीसीडी सीखी तो इसका यूज यहाँ किया, लेकिन बाद में आपने ये दो वर्ड नए सीखे। तो ये कह रहा है कि किसी भी चीज का ट्रांसफर जो हमने सीखा है वो कितना हुआ है, पहले सीखी चीजों को नई चीजों में हमने कितना यूज किया है, हमारी प्रीवियस नॉलेज में हमने आगे आने वाली चीजों में कितनी चीजों का यूज किया, वो सभी किस में ऐड होगा, यहाँ पर हमारी ट्रांसफर ऑफ लर्निंग में ऐड होता है। जितनी समानता है उतना ट्रांसफर ऑफ लर्निंग होगा, ज्यादा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर अब देखिए, यहाँ पर एक फैक्टर की समानता थी तो हमने कितना सीखा, यहाँ पर एक फैक्टर सीख लिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या था, यहाँ हमने ट्रांसफर ऑफ लर्निंग सीखा। इनकी थ्योरी में हम क्या सीख रहे हैं, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग सीख रहे हैं। जितनी समानता होगी उतना ज्यादा क्या हो रहा है यहाँ पर, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग हो रहा है। अब इनके भी दो फैक्टर थे, एक प्राइमरी फैक्टर था और एक कॉमन फैक्टर था। प्राइमरी फैक्टर जो था वो न्यूमेरिकल एबिलिटी से रिलेटेड था, मूल कारक माना इन्होंने इसे। कॉमन फैक्टर जो था वो टीओएल ज्यादा होगा, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग ज्यादा होगी। कॉमन फैक्टर से क्या हो रही है, हमारी ट्रांसफर ऑफ लर्निंग ज्यादा हो रही है। कॉमन फैक्टर जिसमें ज्यादा होगा उसकी ट्रांसफर ऑफ लर्निंग क्या होगी, ज्यादा होगी। यहाँ पर ये एबीसी से मैंने यही बात आपको बताई है। तो यहाँ पर अगर मान लो जितनी ज्यादा सिमिलैरिटी होंगी उतनी ज्यादा इनकी टीओएल यानी कि ट्रांसफर ऑफ लर्निंग होगी। तो इन्होंने दो फैक्टर दिए थे, एक प्राइमरी फैक्टर दिया और एक सेकेंड कॉमन फैक्टर दिया।
प्राइमरी फैक्टर को इन्होंने मूल कारक माना है, न्यूमेरिकल एबिलिटी से रिलेटेड माना है। कॉमन फैक्टर को इन्होंने कहा है कि जिसमें कॉमन फैक्टर ज्यादा है उसके अंदर क्या है, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग ज्यादा है। इन्होंने जो जी फैक्टर है उसे क्या कहा कि ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये मतलब जितने भी आगे जितने भी साइकोलॉजिस्ट आएंगे ना वो सब जो जो स्पीयरमैन के जी फैक्टर है उसको क्या कहेंगे कि ये गलत है, ठीक है, जितने के जितने हैं सभी से क्रिटिसाइज करेंगे। तो वैसे ही थॉर्नडाइक ने भी उसे क्रिटिसाइज किया। यहाँ पर यह कहा गया, इनका मानना था कि जो जी है वो इंपॉर्टेंट नहीं है हर चीज में, जी बस यहाँ अगर कुछ कॉमन होगा तभी इंपॉर्टेंट होगा। मतलब इनका मानना था कि जैसे अब यहाँ पर ये एबीसी है, ये एबीसी में ये अगर कुछ कॉमन आ रहा है तभी ये जो जी फैक्टर है वो इंपॉर्टेंट माना जाएगा, अदरवाइज ये जी फैक्टर इंपॉर्टेंट नहीं होगा। इन्होंने थॉर्नडाइक के स्पीयरमैन के सामान्य कारक को क्या कर दिया, अस्वीकार कर दिया। इन इन्होंने जो स्पीयरमैन है उसकी थ्योरी को क्या कहा कि इनकी थ्योरी जो है वो मतलब एक तरीके से एक्सेप्टेबल नहीं है। मूल कारक में क्या आते हैं, अब यहाँ पर जो मूल कारक है, अभी मैंने आपको प्राइमरी फैक्टर बताया, मूल फैक्टर बताया, तो इनमें इनका क्या मानना था कि जो मूल कारक है उसमें क्या आते हैं, आंकिक, शाब्दिक, स्पेटियल योग्यताएं हैं जो मानसिक क्रियाओं को क्या करती हैं, प्रभावित करती हैं। यानी कि जो हमारे माइंड से रिलेटेड होंगी, हमारी मानसिक क्रियाओं को प्रभावित करेंगी, वो किस में आएंगी, हमारे प्राइमरी फैक्टर में आएंगी। कॉमन फैक्टर यानी कि जितना ज्यादा आप कॉमन ट्रांसफर ऑफ लर्निंग करेंगे, कॉमन फैक्टर जितने ज्यादा होंगे आप उतनी ही ज्यादा क्या करेंगे, ट्रांसफर ऑफ लर्निंग आप में क्या होगी, उतनी ही ज्यादा होगी। इनका मानना था जी फैक्टर को इन्होंने इंपॉर्टेंट नहीं माना है, इन्होंने कॉमन फैक्टर माना है कि जितनी ज्यादा आपके अंदर कॉमन कॉमन चीजें देखने को मिलेंगी, जितनी आप चीजों को आगे कॉमन चीज में लेकर गए हैं। मान लो जैसे आपने यहाँ पर अभी मैंने आपको एबीसी का एग्जाम्पल बताया था, एबीसी, फिर यहाँ पर इन्होंने एबीसी, अब यहाँ पर एक कॉमन फैक्टर हो गया तो यहाँ पर इनका ट्रांसफर ऑफ लर्निंग का एक हुआ, एक ट्रांसफर ऑफ लर्निंग हो गई इनकी। तो यहाँ पर जितने कॉमन फैक्टर होंगे उतनी ही ट्रांसफर ऑफ लर्निंग आगे जाती जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने अब एक चीज सीखी थी जिसका यूज इन्होंने आगे भी किया। अब जो सीखी हुई चीज है जिसका यूज आगे कर लिया, उतने अगर मान लो तीन कॉमन फैक्टर है तो इसने क्या किया, तीन चीजें ज्यादा सीख ली, ठीक है, तो उसका यूज आगे भी करता गया, तो यहाँ पर तीन चीजें सीखी गई, तो कॉमन फैक्टर उसमें इंक्रीज हो गया। अब जैसे ही कॉमन फैक्टर इंक्रीज हुआ तो उसका ट्रांसफर ऑफ लर्निंग भी क्या हो गया है, इंक्रीज हो गया है। तो यही आपका कॉमन फैक्टर का पॉइंट है और ये प्राइमरी फैक्टर है। तो थॉर्नडाइक ने टू फैक्टर्स थ्योरी मतलब मल्टी फैक्टर थ्योरी दी है जिसमें प्राइमरी फैक्टर आता है, कॉमन फैक्टर आता है। प्राइमरी फैक्टर में उन्होंने जो न्यूमेरिकल एबिलिटी है, मूल कारक माना है उसे, स्पेटियल माना है, आंकिक माना है, तार्किक माना है, माइंड से रिलेटेड माना है। Common factor transfer of learning वाला माना है। तो यहाँ पर ये थॉर्नडाइक की three factor multi factor theory भी जो है ये कंप्लीट हो गई है। इसके बाद जो है यहाँ पर स्टर्न का ग्रुप फैक्टर थ्योरी है, थर्स्टन का, ये मैं आपको कल की क्लास में पढ़ाने वाली हूँ, ठीक है। यहाँ पर वैसे मैंने दोबारा से भी इसी को लिखा है, थर्स्टन की लिखी है, अभी हमारा कंप्लीट नहीं हुआ, अभी रहता है शायद। तो यहाँ पर एक बार थॉर्नडाइक, सॉरी वन सेकेंड, ये थ्रस्टन का है, हाँ ये थ्रस्टन का है, अभी हमने थॉर्नडाइक का पढ़ा है। तो थ्रस्टन का मैं आपको कल की क्लास में पढ़ाने वाली हूँ, तो थ्रस्टन के बारे में हम पढ़ लेंगे। इसके बाद मैंने ये जैसे लिखा है किसने कब कौन सी थ्योरी दी थी ये पढ़ेंगे। इसके बाद इंपॉर्टेंट है सैमसन थॉमसन थ्योरी, ये इंपॉर्टेंट है, ये सारे के सारे ईयर्स लिखे हैं मैंने आगे, तो ये सारे इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो आई होप आपको ये क्लास समझ में आ गई होगी। ये टॉपिक थोड़ा सा ना मतलब as compare to other theories थोड़ा सा टफ रहता है, क्योंकि इसमें ये जो फैक्टर्स वाले टॉपिक है ये हर किसी को समझ में नहीं आते हैं, तो इसको आपको अच्छे से समझ लेना है, एक बार क्लास देख लेना, अगर ना समझ में आए तो दोबारा रिपीट पर देख लेना, ठीक है। तो आपको ये क्लास समझ में आ जाएगी। तो अब हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में, इसी टॉपिक को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो हमारी दो तीन दिन का और काम होगा इस क्लास का, तो दो तीन दिन में हमारी ये क्लास जो है वो जाकर कंप्लीट होगी। तो अब हम मिलेंगे हमारी नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप हमारे चैनल के साथ बने रह सकते हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को शेयर नहीं किया तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।